हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel study with Shivam पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं महत्वपूर्ण विटामिन के बारे में। दोस्तों, इस वीडियो में विटामिन से भैया जितने भी प्रश्न आ सकते हैं सभी मैंने कवर किए हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चीज दोस्तों कि भैया विटामिन क्या है, आप ये जानिए भैया, जब विटामिन हम पढ़ने जान जा रहे हैं दोस्तों, सबसे पहले हमें ये जानना होगा भैया विटामिन है क्या। तो भैया विटामिन एक कार्बोलिक एसिड है। ठीक है दोस्तों, क्या है भैया? कार्बोलिक एसिड। और भैया इसे रक्षात्मक पदार्थ भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इंपॉर्टेंट पॉइंट है भैया कि भैया रक्षात्मक पदार्थ किसे देते हैं, ऑप्शन में दे देगा तो भैया विटामिन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, अब एक मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट भैया, इंपॉर्टेंट पॉइंट, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इसमें ऊर्जा नहीं होती है। जो कैलोरी होती है दोस्तों, वो विटामिन में कैलोरी नहीं होती है। ठीक है, अब दोस्तों हम देखें कि भैया इतनी बात तो हमारे समझ में आ गई, लेकिन आपने ये नहीं बताया कि विटामिन की खोज किसने की। तो दोस्तों जो विटामिन की खोज की थी वो फंक नामक वैज्ञानिक ने की थी। ठीक है दोस्तों, विटामिन की खोज फंक ने की थी। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट भैया इसमें ऊर्जा नहीं होती और ये रक्षात्मक पदार्थ कहलाता है। ठीक है दोस्तों, आगे हम देखें कि भैया विटामिन होते कौन कौन से हैं। तो भैया vitamin A, vitamin B, vitamin C, D, E और के, इतने ही विटामिन होते हैं। कौन कौन से? ए, बी, सी, डी और ए, ई और के। ठीक है दोस्तों, अब हम देखें कि भैया इनको जो है दो भागों में बांटा गया है। विटामिन को दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से दोस्तों? नंबर एक है जल में घुलनशील और दूसरा है भैया वसा में घुलनशील। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करें, भैया पूछ लेगा, भैया पूछा गया है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन कौन से हैं। तो दोस्तों जो जल में घुलनशील विटामिन है वो है बी और सी। कौन कौन से दोस्तों? बी और सी। और यदि वसा में बात करें तो भैया ए, डी, ई, के, इसको दोस्तों याद करने के लिए बोल सकते हैं आप कीड़ा। तो भैया वसा में जो घुलनशील विटामिन है वो है कीड़ा। ठीक है दोस्तों, इतना आप समझ गए होंगे। अब आगे हम कवर करें कि भैया विटामिनों की खोज किसने की। भैया कई बार पूछा गया है कि भैया विटामिनों की खोज किसने की। ठीक है, तो चलिए हम इस टॉपिक को कवर कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, भैया विटामिन ए और बी, जो विटामिन ए और बी है दोस्तों, उसकी खोज मैकुलन ने की। विटामिन ए और बी की खोज मैकुलन ने की। विटामिन सी की खोज दोस्तों होलकट ने की। और यदि विटामिन डी की बात की जाए तो भैया इसकी खोज हॉपकिंस ने की। किसकी? विटामिन डी की खोज। विटामिन डी की खोज हॉपकिंस ने की। अब दोस्तों ए बी की खोज मैकुलन, सी की खोज होलकट और डी की खोज Hopkins. McCullen, Olcott and Hopkins, A B C D. ठीक है दोस्तों, अब आगे हम देखें कि भैया विटामिन ई की खोज किसने की। विटामिन ई की खोज दोस्तों डॉक्टर हर्बर्ट इवांस ने की। किसने की? डॉक्टर हर्बर्ट इवांस। और यदि पूछा जाए भैया कि विटामिन के की खोज किसने की दोस्तों, तो हेनरिक डैम और कैथरीन एस बिशप, इन्होंने जो है विटामिन के की खोज की। ठीक है दोस्तों, अब आगे हम कवर करते हैं भैया विटामिन और उसका रासायनिक नाम, जो भैया महत्वपूर्ण विटामिन है और उसके रासायनिक नामों के बारे में। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम देख लेते हैं कि भैया विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है। दोस्तों विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो भैया जो विटामिन ए का रासायनिक नाम है दोस्तों वो है रेटिनॉल। विटामिन बी का रासायनिक नाम थायमीन, रेटिनॉल थायमीन। अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा भैया विटामिन बी जो है इसके कई भाग हैं, तो देख लीजिए दोस्तों कौन कौन से हैं। जो विटामिन बी टू है, विटामिन बी टू है दोस्तों उसका नाम राइबोफ्लेविन है। विटामिन बी थ्री नियासिन बोलते हैं या इसको नि, निकोटिनामाइड भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, कहीं कहीं निकोटिनामाइड भी मिलता है। विटामिन बी फाइव का रासायनिक नाम क्या है दोस्तों? तो जो विटामिन बी फाइव है दोस्तों उसका रासायनिक नाम है पेंटोथेनिक अम्ल। ठीक है दोस्तों, विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम क्या है दोस्तों? तो बायोटीन। विटामिन बी इलेवन का नाम क्या है? Folic acid. और यदि विटामिन बी ट्वेल्व की बात की जाए दोस्तों तो साइनोकोबालामिन इसका नाम है। अब दोस्तों इतना आपने समझा भैया विटामिन बी के बाद vitamin B two, B three, B five, B seven, B eleven और बी ट्वेल्व, भैया इन सब के रासायनिक नाम आप देख लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, अब आगे हम देखें भैया ये तो सभी को याद होगा, लेकिन बस यही विटामिन बी जो भैया बी का है ये सारे इसी में सबको प्रॉब्लम होती है। विटामिन सी का भैया क्या है? तो एस्कॉर्बिक अम्ल है। विटामिन सी का रासायनिक नाम दोस्तों एस्कॉर्बिक अम्ल है। विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल। और यदि विटामिन ई की बात की जाए दोस्तों तो टोकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम, और विटामिन के का रासायनिक नाम फिलोक्विनोन। ठीक है दोस्तों, तो इतनी बात इतनी बात आप समझ गए होंगे। आगे हम दोस्तों देख लें कि भैया इसकी कमी से जो विटामिन और उसकी कमी से उत्पन्न रोग होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। ठीक है दोस्तों, हम कवर कर लें इसी में। तो भैया विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग होता है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा गया है भैया विटामिन ए की कमी से उत्पन्न रोग तो रतौंधी। और अलग से अगर बात करें भैया क्या और हो सकता है तो संक्रमण का भी खतरा रहता है। विटामिन बी की कमी से भैया बेरी बेरी। अब यहाँ पर जो हम पढ़े थे भैया vitamin B two, vitamin B three, इन सबको हम देख लेते हैं। तो भैया विटामिन बी टू की कमी से कौन सा रोग होता है दोस्तों? तो त्वचा या जीभ का फटना। विटामिन बी थ्री की कमी से उत्पन्न रोग दोस्तों तो भैया मंद बुद्धि और बाल सफेद होना, जो बाल सफेद हो जाते हैं भैया छोटे मतलब उम्र के पहले, तो भैया वो विटामिन बी थ्री की कमी से होता है। अब विटामिन बी फाइव, आप लोग जो भैया दाद का नाम सुने होंगे जिसका नाम पेलाग्रा है दोस्तों, तो वो होता है विटामिन बी फाइव कमी से, इसको बोलते हैं दाद। अब दोस्तों विटामिन बी सेवन की बात की जाए तो भैया जो लकवा होता है, लकवा वो विटामिन बी सेवन की कमी से होता है। और यदि बालों का झड़ना बात की जाए भैया जो बाल झड़ जाते हैं वो भैया विटामिन बी सेवन कमी से। विटामिन बी इलेवन कमी से क्या होता है दोस्तों, तो पेचिस नामक रोग होता है जब इसकी कमी हो जाती है। और यदि विटामिन बी ट्वेल्व की बात की जाए दोस्तों, तो भैया विटामिन बी ट्वेल्व कमी से पांडु रोग जिसे पीलिया बोलते हैं वो हो जाता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिएगा कि भैया विटामिन बी सी, विटामिन जो सी है दोस्तों उसकी कमी से स्कर्वी होता है और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स नामक रोग होता है, सूखा रोग जिसको बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, विटामिन ई की कमी से क्या होता है भैया, कई बार ये पूछा गया है, तो भैया विटामिन ई की कमी से स्त्रियों में बांझपन होता है और विटामिन के की कमी से जो रक्त का थक्का, जब चोट लग जाती है दोस्तों तो रक्त का थक्का नहीं बनता है उस व्यक्ति को जिसमें विटामिन के की कमी रहती है। अब दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हम कवर कर लेंगे तो दोस्तों, जो कि आज का लास्ट पॉइंट होगा। भैया विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। आपने पढ़ा ना विटामिन बी का, भैया विटामिन बी ट्वेल्व का फिलोक्विनोन रासायनिक नाम होता है और इसकी कमी से पांडु रोग पीलिया होता है। तो इसमें जो है कोबाल्ट पाया जाता है। क्या पाया जाता है दोस्तों? कोबाल्ट। और यदि विटामिन बी सेवन की बात की जाए दोस्तों तो विटामिन इसे भैया विटामिन एच भी कहा जाता है। विटामिन बी सेवन को विटामिन एच भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के लिए इतना ही। एक बात जरूर कहना चाहूंगा दोस्तों वीडियो के एंड में कि भैया अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो हमारे इस स्टडी विद चैनल भैया शिवम को सब्सक्राइब करें, स्टडी विद शिवम को, और अपने दोस्तों के पास दोस्तों इसे शेयर करें। ठीक है दोस्तों, तो बस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।